नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, दिल्ली, पंजाब, बंगाल कहीं भी किसी भी स्टेट में आप फंसे हुए हैं और बिहार, यूपी या फिर कहीं भी जाना चाहते हैं तो इसके लिए सभी स्टेट जो है धीरे धीरे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस जारी कर रहा है, लिंक एक्टिवेट कर रहा है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके ट्रेन से यात्रा कर सकते हैं और आप अपने घर पहुंच सकते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जो अभी तक जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं ले रहा है। जो नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए हैं उसके पास ऑफलाइन आवेदन फॉर्म जमा करना पड़ता है। उसके बाद जो उसके अनुसार से लिस्ट तैयार होता है उसी लिस्ट को रेलवे को सौंपा जाता है और बाद में रेलवे जो है उसी लिस्ट के अनुसार सभी मेंबर को बारी-बारी से मैसेज करता है और जिसके पास वो मैसेज जाता है उसका टिकट कंफर्म होता है। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप कैसे करेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टेट ने लिंक जारी कर दिया है, एक्टिवेट कर दिया गया है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारी मेहनत को सफल कीजिए, क्योंकि आपके जैसे और भी भाई बंधु हैं जो बाहर में फंसे हुए हैं, तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा तो उनका भी हेल्प हो सकेगा। तो निश्चित रूप से लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं इस तरह से नोटिफिकेशन पाते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिएगा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन रहेगा, उसको दबा दीजिए। उसके बाद घंटी को ज़रूर दबा दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर, बिहार लौटने की इच्छा रखने वाले दूसरे राज्यों में फंसे लोगों के रजिस्ट्रेशन के लिए सरकार ने जारी किया है लिंक। ये अभी का न्यूज़ है। आगे जैसे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं बिहार सरकार द्वारा जो कुछ जानकारी दी गई है। कह रहा है बिहार सरकार ने बाहर फंसे मजदूर, छात्र और दूसरे लोगों को बिहार आने के लिए, या फिर आप किसी और स्टेट से भी हैं तो भी आपके लिए जानकारी है, तो भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पूरा वीडियो को देखिए, पूरी समझ में आ जाएगी। यहाँ पर देखिए, इसके लिए निबंधन का साइट जारी कर दिया है। जिस प्रदेश में लोग फंसे हैं वह वहाँ के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अपना निबंधन बिहार आने के लिए करा सकते हैं। इसी के साथ विभाग ने राज्य सरकार के उस साइट का भी लिंक जारी किया है जिस पर बाहर जाने के लोग इच्छुक हैं, उसके लिए जो है रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अगर आप मान लीजिए कि बिहार से बाहर जाना चाहते हैं तो भी आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसके लिए भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का लिंक जारी किया है। रजिस्ट्रेशन के दौरान मांगी जाने वाली सारी सूचनाएं आपको भरनी होगी। अब यहाँ पर देखिए, बिहार में फंसे लोग अगर अपने राज्यों में जाना चाहते हो तो उन्हें इस साइट पर जो है जा कर के रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। यानी कि बिहार में जो लोग फंसे हुए हैं अगर वो किसी भी स्टेट में जाना चाहते हैं तो आप इस साइट पर जा सकते हैं और रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसका हम स्पेशल भी वीडियो बनाए हैं, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगर बिहार से बाहर जाना है तो आप उस लिंक को क्लिक करके स्पेशल वीडियो देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आप किसी दूसरे राज्य में फंसे हैं, जैसे कि दिल्ली में फंसे हैं, मध्य प्रदेश में फंसे हैं, गुजरात में फंसे हैं, पंजाब, महाराष्ट्र, राजस्थान या फिर हिमाचल प्रदेश या फिर कहीं भी आप फंसे हुए हैं, तो वहाँ से आप बिहार या फिर किसी और स्टेट आप कैसे जाएंगे, कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके लिए भी हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आप दिल्ली में फंसे हुए हैं और दिल्ली से बिहार जाना चाहते हैं या फिर किसी अदर स्टेट जाना चाहते हैं, तो आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको फॉर्म खुल करके सामने आएगा। उस फॉर्म को भरना होगा, सारी सूचनाएं देनी होगी। चलिए हम इसे ओपन करके दिखाते हैं, बारी बारी से सभी को हम दिखाएंगे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हम दिल्ली के ऑफिशियल वेबसाइट पर आए हैं, तो यहाँ पर आप जैसे ही नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा मूवमेंट पास का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आपसे यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो यूज़र आईडी और पासवर्ड आपके पास नहीं रहेगा, इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए एक क्रिएट अकाउंट है, इस क्रिएट अकाउंट पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे, आपसे यहाँ पर कुछ डिटेल मांगा जाएगा, वो डिटेल फिलअप करके आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है और पासवर्ड भी बना लेना है। चलिए हम इसे ओपन होने देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए वो ओपन हो गया है। थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि बहुत सारा ट्रैफिक इस पर चल रहा है। तो यहाँ पर आपको नेम डाल लेना है, मोबाइल नंबर डाल लेना है, उसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस डालना है, यूज़र नेम डालना है, उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है, ठीक है ना। पासवर्ड आप अपने हिसाब से बनाइए, जो आपको याद रहेगा वो पासवर्ड यहाँ पर डाल लीजिए। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर नीचे देखिए कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर आपको सीधा सबमिट पर क्लिक करना है। इससे होगा क्या कि आपका ये पासवर्ड और साथ ही साथ यूज़र नेम आपके मोबाइल पर आ जाएगा, ठीक ना। तो वो यूज़र नेम जो आपको मोबाइल पर आएगा, पासवर्ड आपको याद ही है। उसके बाद आप लॉगिन कीजिएगा। जैसे ही लॉगिन कीजिएगा तो उसके बाद आपको पूछा जाएगा कहाँ से कहाँ आपको जाना है, दिल्ली से कहाँ जाना है, ये आपको पूछा जाएगा। वहाँ पर आप सिंपली वो डिटेल फिलअप करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो दिल्ली का हम आपको स्पेशल रूप से बता दिए हैं। उसके बाद हम और भी कई सारे वीडियो स्पेशल स्पेशल साइट पर बनाए हैं, आप लिंक को एक बार चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर मध्य प्रदेश से आपको बिहार आना है या फिर मध्य प्रदेश से किसी और स्टेट जाना है तो आप इस लिंक पर क्लिक कीजिए, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद गुजरात के लिए भी हम स्पेशल वीडियो बनाए हैं, तो आप इस लिंक को ओपन करके आप जो है सिंपली रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। गुजरात से दिल्ली हो या गुजरात से आपको बिहार हो, झारखंड हो, यूपी हो, कहीं भी जाना हो आप इस लिंक को ओपन कीजिए। उसके बाद देखिए दोस्तों, पंजाब से आपको बिहार आना है या फिर पंजाब से आपको यूपी आना है तो सिंपली आप इस लिंक पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। इस पर एक स्पेशल वीडियो बनाए भी हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, महाराष्ट्र के लिए भी लिंक जारी कर दिया गया है। तो महाराष्ट्र से आपको बिहार आना है, यूपी आना है, झारखंड आना है तो आप इस लिंक को खोलिए और वहाँ पर सिंपली जो स्टेप है उस स्टेप को फॉलो कीजिए। राजस्थान पर दोस्तों स्पेशल वीडियो बनाए हैं, राजस्थान से आप बिहार कैसे आएंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, और साथ ही साथ अगर आप यूपी आना चाहते हैं, कहीं भी राजस्थान से किसी और स्टेट या फिर किसी और स्टेट से राजस्थान जाना चाहते हैं तो आपको यही लिंक काम करेगा। अगर मान लीजिए कि बिहार से राजस्थान जाना है या फिर दिल्ली से राजस्थान जाना है तो आप इस लिंक को क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर दिल्ली के वेबसाइट पर भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोनों तरफ से रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं, लेकिन किसी एक ही तरफ से आप रजिस्ट्रेशन कीजिए। उसके बाद हिमाचल प्रदेश में आप फंसे हुए हैं, बिहार जाना चाहते हैं, कहीं भी जाना चाहते हैं तो हिमाचल प्रदेश से बिहार या फिर बिहार से हिमाचल प्रदेश या फिर किसी अदर स्टेट जाना चाहते हैं तो भी आप इसी लिंक का उपयोग करेंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों, तामिलनाडु का भी जो है जारी किया गया है। इसके बाद हरियाणा, बहुत सारे पूछ रहे थे कि हरियाणा से हमको बिहार आना है कैसे आएंगे, हरियाणा से हमको यूपी आना है कैसे आएंगे। तो दोस्तों हरियाणा से आपको कहीं भी जाना है तो आप इस लिंक का उपयोग कीजिए। इसका भी लिंक हमको, हम जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कर्नाटक में बहुत सारे फंसे हुए हैं। कर्नाटक से अगर आपको बिहार यूपी आना है तो आप इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद उत्तराखंड के लिए भी जारी कर दिया गया है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, सीधा आप जो है वो फॉर्म को खोल पाएंगे, सीधा इस लिंक पर क्लिक कीजिए और या फिर यहाँ पर डायरेक्ट आपका जो क्लिक नहीं होगा इसलिए इसको कॉपी कर लीजिए। उसके बाद किसी गूगल क्रोम में ओपन कीजिए। उड़ीसा से अगर आपको बिहार जाना है या यूपी जाना है कहीं भी तो इस लिंक का उपयोग कीजिए। केरल के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए, उसी तरह से दोस्तों उत्तर प्रदेश से आपको बिहार आना है या फिर उत्तर प्रदेश से हरियाणा या कहीं भी जाना है, पंजाब जाना हो, जहां जाना हो तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। बहुत सारे को कन्फ्यूजन होता है कि हमको मतलब उड़ीसा से उत्तर प्रदेश आना है तो कौन सा लिंक का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों उड़ीसा के लिए भी जो है स्पेशल लिंक जारी किया गया है। तो यहाँ पर देखिए उस इसका भी यूज करके आप उड़ीसा से झारखंड आ सकते हैं या फिर उत्तर प्रदेश आ सकते हैं, या फिर उत्तर प्रदेश से कहीं जाना है या फिर बिहार से कहीं जाना है तो आप बिहार उत्तर प्रदेश का भी लिंक आप यूज कर सकते हैं। अब बहुत सारे हैं जहां का अभी तक लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है तो उसका भी बहुत जल्द एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आप कमेंट करके हमको बताइएगा कि आप कहां पर फंसे हुए हैं, कहां से कहां जाना चाहते हैं, तो हम कोशिश करेंगे उस अनुसार से वीडियो बनाएं। और आप इस वीडियो को लाइक करने के बाद शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके तरफ बहुत सारे ऐसे फ्रेंड हैं जो बाहर फंसे हुए हैं, वो भी मुश्किल में है, तो उनका भी हेल्प हो सके, इसलिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए पश्चिम बंगाल के लिए, गोवा के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए, झारखंड के लिए भी स्पेशल लिंक जारी कर दिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी हम चेक किए झारखंड के लिए तो ये लिंक जो है ओपन अभी नहीं हो रहा है, इस क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ गया, जिसके कारण ये लिंक कभी-कभी काम करता है, कभी-कभी काम नहीं करता है। तो आपको बार-बार चेक करते रहना है। चलिए हम आपको एक और लिंक हम आपको खोल करके दिखाते हैं। यदि आप जो हैं बिहार से कहीं और जाना चाहते हैं या फिर किसी एक वेबसाइट को हम ओपन करते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ से हम पंजाब का यहाँ पर लिंक खोल लिए हैं। अगर आपको पंजाब से बिहार आना है या फिर यूपी आना है तो आप इसका भी उपयोग कर सकते हैं। चलिए हम कहने का मतलब ये हुआ कि जो आप मोबाइल नंबर डालेंगे वो मोबाइल नंबर आपके साथ में होनी चाहिए। तो इसी नंबर पे आठों आदमी का टिकट मैसेज आएगा। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन कीजिए। अब जब लिस्ट में नाम आ जाएगा आपका तो आपको एक मैसेज दिया जाएगा कि आपका जो है इस रेलगाड़ी में इतने तारीख को इतने बजे टिकट है, आपको उस स्टेशन पर पहुंच जाना है। तो दो दिन पहले आपको मैसेज आ जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी समझ में आ गया होगा। आपके जैसे बहुत सारे और भाई बंधु फंसे हुए हैं तो उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचा दीजिए, जिससे कि उनका भी हेल्प हो सके। जब तक एक दूसरे का हेल्प नहीं करेंगे तब तक जो है समस्या सॉल्व नहीं होगी। तो मेरा काम था हम आपको इन्फॉर्म किए और आपका काम है कि इस मैसेज को फैला देना। तो निश्चित रूप से सहयोग कीजिए। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। आप कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन से स्टेट में फंसे हुए हैं, कहां से कहां जाना चाहते हैं, जिससे कि हमको वीडियो बनाने में और भी आसानी हो। धन्यवाद दोस्तों।